हाय फ्रेंड, नमस्ते, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत ही खुश होंगे। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपने घर को कैसे ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, कैसे मेंटेन कर सकते हैं और बहुत सारे ऑर्गेनाइजिंग और DIY Home decor जो मेरे वीडियो में ऑलवेज रहते ही है। और अभी आप सबको ही पता है ऑनलाइन क्लासेस दो दिन की चल रही है, तो बस थोड़ा बहुत टाइम मिल जाता है, तो थोड़ा बहुत बीच बीच में शूट करना, बीच बीच में आइडिया सोचना, स्क्रिप्टिंग मैं ज़्यादातर वीडियो में मेरी स्क्रिप्टिंग नहीं होती। तो मैं यहाँ पर बात कर रही थी कि छोटे छोटे आइडिया अगर हम प्रैक्टिकली अपने डेली लाइफ में यूज़ करते हैं तो बहुत सारा काम हमारा आसान हो जाता है, बहुत सारा टाइम भी बचता है। कभी-कभी वो टाइम हम अपने के अपने लिए जो है स्पेंड कर सकते हैं और अपने लिए हम एज ए हाउस वाइफ बहुत सारी चीज़ें हैं वो दूसरों के लिए ही सोचते हैं, दूसरों के खुशी हो या दूसरों का काम हो, वो सब हम बर्डन अपने आप पर लेके चलते हैं। तो वो सब आ, तो करना ही है, साथ ही साथ अपने आप को भी थोड़ा इम्प्रूव करना है, तो थोड़ा प्रोडक्टिव भी बनिए। प्रोडक्टिव के साथ साथ आपको मल्टीटास्किंग जॉब करना बहुत ही ज़रूरी रहता है, क्योंकि हमारा दिन शुरू होता है, आ, दिन से रात कब हो जाती है पता ही नहीं चलता, इतने सारे काम रहते हैं। तो थोड़ी बहुत DIY Home decor और organization ideas आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी और I hope के आशा करती हूँ कि चैनल के वीडियोस आपको पसंद आ रहे हों।
यहाँ पर आप देख सकते हो ज्वेलरी बॉक्स मेरे पास पड़ा हुआ था, मुझे बहुत ही पसंद है, पर एक क्या पिटारा जैसा है आप देख सकते हो, पर उसमें ऊपर फॉन्ट लगा हुआ था, तो मैंने सोचा कि इसका थोड़ा सा लुक चेंज करते हैं। तो ऊपर के जो फॉन्ट लिखे हुए हैं उसको मुझे हाइड करना था, तो मेरे पास इस तरह का एक गिफ्ट पेपर पड़ा हुआ था, गिफ्ट कवर, तो थोड़ा टूटा हुआ था तो मैंने इसको यूज़ किया हुआ था। तो जो ये पार्ट है जो गणेश जी का, वो जो लीव्स है वो मुझे कट करनी थी, तो मैंने इस तरह से कट करने के बाद यहाँ पर फ़ॉन्ट के ऊपर इस तरह से मैंने इसको पेस्ट कर दिया है। और फिर थोड़ा-थोड़ा सोना लग रहा था, तो बाकी का जो गिफ्ट कवर का रिमेनिंग पार्ट था उसमें से पंचिंग मशीन की हेल्प से मैंने इस तरह के डॉट्स निकाल लिए हैं। और फिर मैंने फेविकोल की हेल्प से यहाँ पर इसकी बॉर्डर बना दी है। और आप देख सकते हो जो कवर हम फेंकने वाले थे उसमें से अच्छा सा DIY बना लिया। आप चाहो तो इस तरह से कॉर्नर को भी अच्छे से डेकोरेट कर सकते हो, कोई भी लेस हो, कोई भी मिरर हो, कोई भी स्टोन वगैरह पड़ा हो तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हो, पर मैंने नहीं किया था।
उसी तरह नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरह का टॉप रहता है जिसके नीचे इस तरह के इलास्टिक लगे हुए रहते हैं। घर में तो कोई बात नहीं रहती, कोई प्रॉब्लम नहीं रहती, पर जब हम बाहर निकलते हैं और जब हम आ, हाथ को ऊपर उठाते हैं तो नीचे से ऊपर चढ़ जाता है टॉप। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको कुछ भी नहीं करना, खाली अंदर से सेफ्टी पिन लगा के आपको दोनों साइड सेफ्टी पिन को पिन अप कर देना है। और इस तरह से आप देख सकते हो कोई भी काम वगैरह कुछ भी करते हो तो आपका टॉप है वो ऊपर नहीं जाएगा, टॉप हो या टी शर्ट वगैरह कुछ भी हो। उसी तरह आप देख सकते हो जब मेहंदी वगैरह या कुछ भी आर्ट एंड क्राफ्ट का कलरिंग वगैरह करते हैं तो इस तरह का जो प्लास्टिक के ग्लोव्स रहते हैं, हैंड ग्लोव्स, वो हम यूज़ करते हैं। पर क्या रहता है कि जो रिस्ट वाला पार्ट है वहाँ से क्या रहता है कि रिस्ट में वो थोड़ा सा चौड़ा रहता है, वो निकल जाता है बार बार। तो आप क्या कर सकते हो कि वो पार्ट में आप क्या खींचना है आपको थोड़ा सा, और जितना भी आपको उसको टाइट करना हो उस हिसाब से थोड़ा खींचना है। तो आप देख सकते हो अच्छे से हैंड ग्लोव्स आ गया है, आप देख सकते हो अभी निकलेगा भी नहीं। और हाइट भी आप देख, ओ विड्थ भी आप देख सकते हो कि कितनी छोटी हो चुकी है। तो ऐसे छोटे मोटे आइडियाज़ रहते हैं जो हम अपनाते हैं तो हमारी डेली लाइफ बहुत ही आसान हो जाती है। और यहाँ पर मैंने साइड डोर में एक इस तरह से क्लिप लगा ली है, जो क्लिप हम यूज़ करते हैं क्लोथ को ड्राई करने के लिए, तो उसका यूज़ किया है क्योंकि हैंड ग्लोव्स बार बार फिर मिलते नहीं हैं। उसी तरह मेरी तरह बहुत सारी लेडीज़ को प्रॉब्लम रहता है कि जब सामने कोई भी चीज़ रहती है, चाहे वो मिठाई हो, कोई भी नमकीन वगैरह हो, तो पाँच पाँच मिनट में जब सामने दिखाई देती है तो हम खाने से अपने आप को रोक नहीं पाते। तो वो चीज़ जो अपने लिए क्या है कि वज़न बढ़ाए, कोई अनहेल्दी सी चीज़ हो, तो उसको आपको क्या करना है, सामने बिल्कुल नहीं रखना है। आपको किसी भी कैबिनेट में या फिर दिखाई न दे उसी जगह पर रखना है। या फिर आप मीठा खाने से रह नहीं पाते तो इस तरह से डेट्स या किशमिश वगैरह खा सकते हो। उसी तरह यहाँ पर मैंने ऑयल ले लिया है, फिर जीरा ऐड कर दिया है, फिर अदरक और लहसुन की पेस्ट ऐड कर दी है, और फिर यहाँ पर मैं थोड़ा सा धनिया भी ऐड किया था और फिर पोटैटो ऐड कर देंगे। यहाँ पर अमचूर, फिर हल्दी, नमक और कोरिएंडर है वो, और फिर मैंने करी पत्ता ऐड किया था। यहाँ शुगर भी आप कर सकते हो। तो यहाँ वड़ा पाव का जो वड़ा रहता है वो हम यहाँ पर बना रहे तो बहुत ही अच्छा इस तरह से आप रेसिपी वो बनाते हो तो बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनती है। एक बार ट्राई ज़रूर करना इस तरह से।
और यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे इस तरह के जो Home decor पीसेस रहते हैं वो मैंने सारे ही यहाँ पर बनाए हैं, प्लास्टिक के वो, ग्लास के वो, या फिर कोई भी मटेरियल के हो। तो reuse आइडिया सारे ही है, सारे ही प्ला प्लांटर है, तो आर्टिफिशियल फ्लावर आप इसमें रख सकते हो। तो यहाँ पर मेरा कहने का वो मतलब है कि सारी ही चीज़ें मैंने निकाली थी, तो एक आइडिया मुझे आया कि ये प्रॉब्लम आपको भी हो सकती है। तो कभी-कभी हम चीज़ें बनाते हैं, ऊपर कोई भी चीज़ इस तरह का आर्टिफिशियल फ्लावर वगैरह रखते हैं तो वो बार-बार गिर जाता है, क्योंकि प्लास्टिक का नीचे का कंटेनर हमारा हल्का फुल्का रहता है। तो ये सारे ही आइडियाज़ है। यहाँ पर मैंने आ, सब अलग-अलग यूज़ किया है। इसमें मैंने फेविकोल कलर और रेत डाली थी और इसमें मैंने क्या किया था कि यहाँ पर तो हाइट सेम है तो इस एज it is ही इसको फ्लावर ब्रांच को रखा था, वरना आप इसको नीचे से फोल्ड करके फिर आप इस तरह से रख सकते हो, क्योंकि नीचे का प्लांटर कभी छोटा रहता है और जो हमारे फ्लावर ब्रांच है बड़ी रहती है या फिर अच्छे से दिखाई नहीं देती, फिर गिरता रहता है हमारा प्लांटर। तो आप उस तरह से थोड़ा सा नीचे से मोड़ के भी रख सकते हो। फिर इस तरह के ग्लास के कोई भी जार reuse कर रहे हो और इस तरह के पर जो ट्रांसपेरेंट हो तो इस तरह के पेबल्स वगैरह, सी शेल वगैरह या फिर स्टोन वगैरह, थर्मोकोल के जो जो सर्कल आते हैं राउंड वो राउंड, वो भी आप यूज़ कर सकते हो। तो बहुत सारे आइडिया है, मैंने सोचा कि ये दिक्कत तो आपको ये आती होगी।
Look guys, I
यहाँ पर दुबई में बहुत बारिश हुई, इसलिए दो तीन दिन ऑनलाइन क्लासेस है, तो खाना पीना तो चलता ही रहता है। बच्चों को अलग अलग खाना चाहिए, अलग अलग टेस्ट चाहिए। तो यहाँ पर उत्तपम में मैंने थोड़े से चिली फ्लेक्स डाले हैं, थोड़ा सा ओरेगानो डाला है, ग्रीन चटनी और शेजवान चटनी में थोड़ा सा केचप मिला के इसको मिक्स करके दिया है। तो बहुत सारी रेसिपी रहती है जिसमें हम थोड़ा सा अगर तड़का लगाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आसान हो जाती है। बच्चों को भी रेसिपी पसंद आती है, चाहे वही रेसिपी हो पर नए अंदाज में परोसना ज़रूरी है।